देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कहता है क्या, test the convergency of summation n equal to one to infinity minus one पे power n minus one by n पे पावर पी। इस भाई साहब को सॉल्व करना है, तो आइए इसको सॉल्व करते हैं हम लोग। इस चीज़ को क्या कीजिए आप, सॉल्व कीजिए। <clears throat> तो देखिए माइनस वन पे पावर एन माइनस वन है, यानी कि जैसे जैसे पावर आपका इवन होगा वैल्यू प्लस होगा, और ऑड होगा तो क्या हो जाएगा, माइनस, समझ गए, यानी कि प्लस माइनस प्लस माइनस है। तो सॉल्यूशन क्या लिखिएगा, the given series is alternating series, alternating series of the sum u1 minus u2 plus u3 minus u4 plus dot dot dot। एक आपका प्लस है और एक क्या है, माइनस। Here u n बराबर वन बाय एन पे पावर ले लीजिए p, और ये टेंस टू जीरो हो जाएगा एज एन टेंस टू कितना, infinity for all p greater than equal to one. कहने का मतलब है कि जब आप एन टेंस टू इन्फिनिटी लेकर जाइएगा, समझ गए, एन टेंस टू इन्फिनिटी लेकर जाइएगा तो, और जब पी एक से बड़ा अथवा बराबर होगा तो इस केस में ये वन बाई इन्फिनिटी हो जाएगा, और वन बाई इन्फिनिटी कितना हो गया, जीरो, था ही नहीं वहाँ।
ये भी उससे तो आगू बागू से देखे नहीं।
आप लोग पे फोन यूज करते हैं, पता नहीं मेरे से तो जाइए नहीं रहा है उस पर। चलिए खैर छोड़िए। अब देखिए आइए अल्सो, अल्सो देखिए ये चूंकि बटे वाला केस है तो जितना एन का मान बढ़ते जाएगा उतना वैल्यू क्या होगा, घटते जाएगा। Also U n greater than U n plus one, ठीक है, यू एन जो है ना यू एन प्लस वन से क्या है, बड़ा है। रीजन क्या है, क्योंकि एन का मान बढ़ाने से नीचे बढ़ते जाएगा और नीचे जितना बढ़ेगा भाई साहब उतना क्या होगा, घटेगा। लिखिएगा hence the given series is convergent, इसीलिए भाई साहब कन्वर्जेंट है।
अब इसके बाद याद कीजिए तो कन्वर्जेंट से हम लोग एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट दिखाते हैं। कैसे? जैसे अब ये प्लस माइनस प्लस माइनस वाला केस है ना, यदि ये पूरे का प्लस, यदि पूरे का प्लस ये भाई साहब कन्वर्जेंट हो तो ये कन्वर्जेंट के साथ साथ क्या हो जाएगा, एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट। समझ गए? जैसे देखिए U one minus U two plus U three minus U four ये कन्वर्जेंट है। यदि सबको प्लस कर दीजिए तब भी वो कन्वर्जेंट रहेगा, तब ये सब भाई साहब कन्वर्जेंट के साथ साथ क्या हो जाएगा, एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट। तो यहाँ पर क्या कीजिएगा, इसको लिखिएगा इस तरह से, the given series is absolutely convergent, absolutely if आपका वन बाय वन पे power p, one by two पे power p, one by three पे power p plus dot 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 is convergent. ठीक, ये भाई साहब कन्वर्जेंट होगा। और याद कीजिएगा तो ये कन्वर्जेंट कब होता है, इस वाले केस में पढ़े हम लोग, जब p greater than equal to क्या होता है, वन। समझ गए? ये कब होता है, जब p greater than क्या हो जाता है, one. But, but one by one पे पावर p, one by two पे power p, one by three पे power p plus dot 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 plus one by n पे power p is convergent, is convergent if p is greater than 1 and is divergent, and is divergent if p is less than equal to 1। याद कीजिए ज्योमेट्रिक सीरीज के बाद हम लोग ये वाला पढ़े थे, समझ गए? ज्योमेट्रिक सीरीज के बाद हम लोग इस चीज को पढ़े थे, इसीलिए क्या हो गया, thus the given series is absolutely convergent, convergent if p is greater than 1 and conditionally convergent If <coughs> 0 less than p less than equal to 1, absolutely convergent और <coughs> कंडीशनली कन्वर्जेंट का जो है ना डेफिनेशन, इसके बाद हम आपको एक बार लिख देंगे ताकि आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक। बट when p बराबर 0, जब p 0 के बराबर हो जाएगा तब बताइएगा तो ये p 0 के बराबर हो जाएगा तो समथिंग पावर 0 तो 1। तो ये भाई साहब जो आपका सीरीज है एक बार प्लस वन, एक बार माइनस वन, एक बार प्लस वन, एक बार माइनस वन मिलेगा, ठीक है। Then the series becomes 1 minus 1 plus 1 minus 1 plus 1 dot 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 plus minus 1 पे power n minus 1 plus dot dot dot. यदि ये भाई साहब आपका जो टर्म है ऑड नंबर में रहेगा तो वैल्यू 1 मिलेगा, और यदि इवन नंबर में रहेगा तो बोलिएगा तो कट के कितना हो जाएगा, 0। If the number of terms be odd then sum equal to 1, and if the number of terms, number of terms be even then the sum equal to हो जाएगा 0। इसका मतलब एक बार क-, किसी केस में 1 होता है, किसी केस में 0 होता है। इस केस में बताइएगा तो कैसा सीरीज होगा, oscillating series. Then in this case then the series will be oscillating. ये भाई सब ऑक्सीलेटिंग हो जाएगा, समझ गए। और अब एक ठो और केस लेके चलिए, देखिए P आपका एक से छोटा थोड़ा बड़ा पे देख लिए हम लोग, 0 पे देख लिए, और 0 से छोटा होगा तब क्या कीजिएगा, हाँ लिखिएगा when p less than 0 तो u n बराबर 1 बाय n पे power p tends to infinity as n tends to infinity. देखिए p जो है ना लेस देन 0 है, लेस देन जीरो का मतलब बोलिएगा तो नेगेटिव है, तो जैसे n के जगह पे वन बाय सपोज n के जगह पे दो ले लेते हैं, ठीक, और दो पे पावर p negative है तो दो पे पावर ऐसा कीजिए n पे पावर p के जगह दो ले लेते हैं, तो n पे पावर ऊपर भेजिएगा तो टू हो जाएगा, और n के जगह क्या रखिएगा, इन्फिनिटी, तो इन्फिनिटी के स्क्वायर कितना हो गया, इन्फिनिटी। यानी कि जब आपका p negative है तो u n tends to आपका कितना हो जाएगा, इन्फिनिटी, जब n का वैल्यू कितना होगा, इन्फिनिटी। और इस केस में आप बताइए कि ये भाई सब कन्वर्जेंट नहीं होगा, समझ गए। So the series will be not convergent. जब ये इन्फिनिटी हो गया तो कन्वर्जेंट नहीं हुआ, ठीक है। तो फाइनली आप क्या देखें, कन्वर्जेंट नहीं होने का मतलब क्या हो गया, जो कन्वर्जेंट नहीं होगा वो क्या होगा, डाइवर्जेंट, समझ गए। इसका मतलब हम लोग लिखते हैं कि क्या मिला, फाइनली एक बार लिख देते हैं यहाँ पे। Thus we can say that, thus we can say that, that the given, given series is abs-, absolutely convergent when p greater than 1, conditionally convergent when 0 less than p less than equal to 1, and is divergent when p less than equal to 0. इसको लिखिए। इसके बाद जो है ना आपको कन-, एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट और कन्वर्जेंट का हम आपको डेफिनेशन लिखते हैं, ठीक, ताकि आपको ये क्लियर हो जाए कि किस केस में एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट होता है और किस केस में ये कंडीशनली कन्वर्जेंट होता है।
देखिए एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट सीरीज क्या होता है कि आपका कोई सीरीज है समेशन यू एन, इसको एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट कहेंगे हम लोग। यदि इसका मैग्नीट्यूड लीजिएगा तो ये भाई सब क्या होना चाहिए, कन्वर्जेंट। यहाँ पर जो है ना, यहाँ पर प्लस माइनस हो सकता है, प्लस माइनस इसमें, इस सीरीज में प्लस माइनस हो सकता है, लेकिन जब इसका आप मैग्नीट्यूड लेकर आगे बढ़िएगा तो हर टर्म जो प्लस है वो आपका यदि कन्वर्जेंट है तो जो ये सीरीज दिया हुआ है ये सीरीज आपका हो जाएगा एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट। कंडीशनली कन्वर्जेंट या सेमी कन्वर्जेंट का मतलब होता है एक सीरीज है जो कि कन्वर्जेंट है, समझ गए, जिसका सारा टर्म प्लस और माइनस नहीं है, ठीक। तब कहता है कि यदि सारे टर्म को हम प्लस बना लेते हैं तब भाई साहब समझ गए, then that series is called semi convergent. तब उसको हम लोग क्या कहेंगे, सेमी कन्वर्जेंट या कंडीशनली कन्वर्जेंट। क्या है एक बार फिर से देखिए, इफ ए कन्वर्जेंट सीरीज जिसका सारा टर्म आपका प्लस में नहीं है बिकम्स डाइवर्जेंट, वो डाइवर्जेंट हो जाता है कब, जब सारे टर्म को हम क्या बना लेते हैं, पॉजिटिव। एक सीरीज है जिसमें प्लस माइनस दोनों है, वो भाई साहब कन्वर्जेंट है। अब यदि सारे टर्म को हम प्लस बना लेंगे तो वो कन्वर्जेंट नहीं बल्कि क्या हो जाए, डाइवर्जेंट। तब वैसे सीरीज को हम लोग क्या बोलते हैं, तो हम लोग बोलते हैं सेमी कन्वर्जेंट या कंडीशनली कन्वर्जेंट। फिर देखिए एक सीरीज है जिसमें प्लस माइनस दोनों है, वो भाई साहब कन्वर्जेंट है। यदि सबको हम प्लस बना लिए तो वो अब कन्वर्जेंट नहीं बल्कि क्या हो जाए, डाइवर्जेंट। तब जो है ना ये जो सीरीज कन्वर्जेंट सीरीज दिया हुआ है इस भाई को हम लोग सेमी कन्वर्जेंट या आपका कंडीशनली कन्वर्जेंट कहते हैं। कहने का मतलब है कि सब प्लस बनाने के बाद में हम यहाँ पर कन्वर्जेंट की बात कर रहे थे, यहाँ पे सब प्लस होने के बाद में डाइवर्जेंट होगा, यानी कि जो सीरीज आपका कन्वर्जेंट होगा और एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट नहीं होगा उसको हम लोग कंडीशनली कन्वर्जेंट कहते हैं। यानी कि a series which is convergent, वो कन्वर्जेंट हो लेकिन एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट नहीं हो, क्योंकि प्लस बनाने के बाद में आपका वो कन्वर्जेंट नहीं बल्कि डाइवर्जेंट हो, वैसे सीरीज को हम लोग कहते हैं कंडीशनली कन्वर्जेंट या सेमी कन्वर्जेंट। इसको नोट कीजिए और फिर जो है हम लोग आगे के सवाल बनाते हैं।
अगला क्वेश्चन क्या है कि integration zero to pi by two cos पे पावर एम थीटा साइन पे power n theta d theta को किसमें लिखना है, गामा के फॉर्म में। समझ गए, इसको लिखना है गामा के फॉर्म में। तो आइए इस भाई साहब को हम लोग करते हैं सॉल्व। We know, we know, जरा बताइएगा तो बीटा एम एन कितना होता है,
Beta
इंटीग्रेशन जीरो से वन एक्स पे power m minus one, one minus x पे पावर एन माइनस वन और डी एक्स।
one minus x
पुट कर दीजिए, put x equal to cos square theta, तो डी एक्स बराबर कितना हो जाएगा, या एक्स का डिफ्रेंशिएशन कितना, one, two cos theta, cos का minus sine theta d theta by d x, तो डी एक्स बराबर माइनस साइन टू थीटा और कितना हो गया डी थीटा। तो आपका जो है देयरफॉर बीटा एम एन कितना हो गया, इंटीग्रेशन जीरो रखिएगा तो वन हो जाएगा, वन रखिएगा तो कितना,
zero.
वन रखिएगा तो आपका कितना हो जाएगा जीरो, और जीरो रखिएगा तो वन नहीं ना, नहीं वन होगा तो नहीं, नहीं रुकिए जी, वन रखिएगा तो ये वन रखिएगा तो पाई बाय टू ना हो जाएगा, और फिर यदि आप जीरो रखिएगा तो कितना, कॉस, कॉस जीरो कितना पे होता है, नब्बे पे, एक रखिएगा तो कॉस एक कितना पे होता है, जीरो पे, ठीक तो है।
हाँ सर ठीक तो है। Minus pi by two zero cos zero
एक्स पे power m minus one, cos square पे पावर कितना, m minus one, one minus cos square theta पे पावर एन माइनस वन, और डी एक्स के जगह पे minus sine two theta और कितना डी थीटा, ठीक है।
cos square cos theta
तो beta m n equal to इस माइनस की वजह से लिमिट को ऊपर नीचे कर दीजिए, जीरो से पाई बाय टू कॉस पे power two m minus two theta, ये तो साइन स्क्वायर हो जाएगा, साइन पे power two n minus two theta, और इसको तोड़िए दीजिए तो बेहतर रहेगा। तो कितना हो जाएगा, two cos theta into sine theta d theta. तो beta m n equal to two बाहर इंटीग्रेशन जीरो से पाई बाय टू कॉस पे power two m minus two plus one, तो माइनस वन थीटा, साइन पे power two n minus one theta और डी थीटा, कहे कि minus two plus one minus one हो गया, समझ गए। और अब आप क्या कीजिए, रिप्लेस कीजिए, ठीक, रिप्लेसिंग Replacing m by कितना से, m plus one by two, m plus one by two and n by n plus one by two, we have m के जगह पे m plus one by two रख दीजिए, एन के जगह पे n plus one by two, तो beta m plus one by two n plus one by two बराबर ट्वाइस ऑफ इंटीग्रेशन जीरो से पाई बाय टू कॉस पे पावर टू इंटू एम के जगह पे m plus one by two minus one theta, sine पे पावर टू एन के जगह पे n plus one by two minus one theta, और आपका हो गया डी थीटा। ये कैंसिल, ये कैंसिल, ये कितना हो जाएगा ट्वाइस ऑफ इंटीग्रेशन जीरो से पाई बाय टू कॉस पे पावर वन वन कैंसिल, यानी कि एम थीटा साइन पे power n theta d theta बराबर बीटा कितना m plus one by two n plus one by two, तो इंटीग्रेशन जीरो से पाई बाय टू कॉस पे पावर एम थीटा साइन पे power n theta d theta बराबर वन बाय टू। अब बीटा एम एन बोलिएगा तो किसके बराबर होता है, gamma n, gamma m, gamma n by gamma plus m plus n, gamma इतना प्लस एन प्लस वन, अब प्लस कितना जी वन। बोले हाँ या नहीं, कौन सा, ए, कौन सा फॉर्मूला होता है बोलिएगा तो बीटा एम एन बराबर क्या जानते हैं, gamma m gamma n by gamma कितना जी एम प्लस एन। इसी को बढ़िया से लिख लीजिए। तो इंटीग्रेशन जीरो से पाई बाय टू कॉस पे पावर एम थीटा साइन पे power n theta d theta equal to one by two और gamma m plus one by two gamma n plus one by two by m plus कितना हो गया एन, तो एम प्लस एन और एक एक दो, अब बाय कितना हो गया टू, और यही जो है आपका हो गया आंसर। समझ गए, यही आपका हो गया आंसर। बोल रहा था क्या कि इंटीग्रेशन जीरो से पाई बाय टू कॉस पे पावर एम थीटा साइन पे पावर एन थीटा को गामा के रूप में लिखना था, तो गामा के रूप में हम लोग लिख दिए। चलिए इसको आप नोट कीजिए। इसके बाद वाला फिर सवाल देखिए।
देखिए इस क्वेश्चन को हम लोग बनाते हैं। क्या कहता है, evaluate triple integral over the region D x square plus z square d x d y d z, where d equal to x square by a square plus y square by b square plus z square by c square less than equal to 1 है। इस क्वेश्चन को हम लोग बनाते हैं, जैकोबियन पे बनेगा ये क्वेश्चन, समझ गए। पुट कीजिए, put x by a equal to u, y by b equal to v, और z by c equal to w। तो इम्प्लाइज x बराबर ए यू वाई,
X square by A square नहीं हो गया।
हाँ तो हम स्क्वायर नहीं पुट किए, और z बराबर कितना सी डब्ल्यू, समझ गए। तो बताइएगा तो डी एक्स बराबर कितना हो जाएगा, A D U, D Y बराबर बी डी बी और डी जेड बराबर सी डी डब्ल्यू हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए आइए, और डी किसके बराबर हो जाएगा बोलिएगा तो U square plus V square plus W square less than equal to कितना हो जाएगा 1। देयरफॉर I बराबर जिसको इंटीग्रेट करना है D triple integral over the region D x square plus z square d x d y d z, तो आई बराबर इसके जगह पे क्या लिखिएगा बोलिएगा तो डी आपका कितना हो गया U square plus V square plus W square less than equal to 1, और एक्स स्क्वायर हो जाएगा आपका A square U square plus Z हो जाएगा C square W square, D x है A D U B D V और सी डी डब्ल्यू, यानी कि आई बराबर आपका क्या हो गया ए बी सी बाहर ट्रिपल इंटीग्रल, ये आपका क्या हो गया डी, रीजन डी हो गया, और क्या बचा है A square U square plus C square W square और डी यू डी वी और हो गया डी डब्ल्यू। ठीक है, तो इस भाई साहब को आप क्या कीजिए अलग-अलग कर दीजिए, समझ गए। अलग-अलग कीजिएगा तो कितना हो जाएगा बोलिएगा तो लेट ऐसा कीजिए ना, लेट आई है ना, ये आई आप इसको लिए हैं, लेट I one बराबर, समझ गए, I one बराबर triple integral over the region D A square U square plus, या ऐसा कीजिए ना, इसको जो है ऐसा कीजिए, ठीक है, क्या कीजिएगा तो आई बराबर ए बी सी और ट्रिपल इंटीग्रल, समझ गए, D A square U square D U D V D W plus triple integral over the region D C square W square D U D V और डी डब्ल्यू। तो आई बराबर A B C, A square bar triple integral over the region D U square D U D V D W plus C square triple integral over the region D W square D U D V और आपका हो गया डी डब्ल्यू, ठीक है। और आपका आई बराबर हो गया A B C A square I one plus C square I two, समझ गए। इसका नाम एक दे दीजिए। नौ I one बराबर triple integral over region D U square D U D V और डी डब्ल्यू। अब इस भाई साहब को हम लोगों को क्या करना है, इवेल्युएट करना है, ठीक है। तो आइए इसको इवेल्युएट किया जाए। देखिए इसको कैसे आप बनाइएगा, ठीक, यहाँ पर पुट करके बनाना पड़ेगा, ट्रांसफॉर्म करना पड़ेगा, ठीक है। Let us use transformation, let us use transformation, Jacobian से हम लोग बना रहे हैं, समझ गए, जैकोबियन से। एक्स यू, यू बराबर आर साइन थीटा, इसको याद रखिएगा, कॉस फाई, भी बराबर R sine theta sine phi और डब्लू बराबर आर कॉस थीटा, समझ गए। इसको स्फेरिकल, इसको स्फेरिकल कोऑर्डिनेट बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, स्फेरिकल कोऑर्डिनेट। देयरफॉर यदि आप U square plus V square plus W square लीजिएगा तो देखिएगा तो क्या हो जाएगा, R square sine square theta cos square phi plus R square sine square theta sine square phi plus R square cos square theta. और अब जो है यहाँ पर U square plus V square plus W square, यहाँ से आपका आर स्क्वायर और साइन स्क्वायर थीटा कॉमन, तो क्या बचेगा, cos square phi plus sine square phi plus R square cos square theta, ये तो एक हो गया, R square sine square theta plus R square cos square theta, यानी कि U square plus V square plus W square बराबर हो गया आपका आर स्क्वायर। इसको नोट कीजिए, अब फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं।
बुक में तो इतनी समय बन गया।
अरे आप पूरा देखबे नहीं किए होंगे।
नहीं सर, छोटा सा ही तो है। ये सब क्वेश्चन सर में ना पढ़ाए थे शायद सर बता रहे इसी टाइम लगा पहली बार।
आप लोगों को वो बताए थे, क्या कहते हैं,
मतलब इजी था, समझना इजी था, ये थोड़ा
हाँ वो क्या उसका नाम था, क्या पढ़ाए थे, अरे उसके बाद जो आता है ना, ना मैं भूल रहा हूँ, डिरिचलेट इंटीग्रल पढ़ाए थे, ये नहीं हुआ था। देखिए अब आपका क्या हो गया, इतना हो गया, और साथ ही साथ जैकोबियन आपका जो है ना, जे बराबर हो गया आर स्क्वायर साइन थीटा, इसको याद रखिएगा, ठीक है। तो डी डैश एक नया रीजन कितना बन जाएगा, डी डैश नया रीजन पहले डी था, अब स्फेरिकल कोऑर्डिनेट में हो गया, तो आर थीटा फाई, जहां पर आपका zero less than equal to R less than equal to one, zero less than equal to theta less than equal to pi, और जीरो लेस देन इक्वल टू आपका फाई और लेस देन इक्वल टू कितना, टू पाई हो गया। देयरफॉर आई वन बराबर कितना हो जाएगा, triple integral over the domain D dash, और आपका जो है यू स्क्वायर है, U square D U D V और कितना डी डब्ल्यू, तो आई बराबर triple integral over the region D dash, U का मतलब आपने क्या माना था, R sine theta cos phi, तो R square sine square theta और कॉस स्क्वायर फाई, और आपका, और आपका जो है आपका हो गया कितना जैकोबियन जे, और अब आपका हो जाएगा डी आर डी थीटा और कितना डी फाई। ये तरीका होता है बनाने का, triple integral over the region D dash R square, ये आपका हो गया sine square theta cos square phi, और जैकोबियन ये कितना है आर स्क्वायर साइन थीटा, समझ गए, D R D theta D phi, triple integral over the region D dash R पे power four sine cube theta cos square phi D R D theta और डी फाई। अब अलग अलग कर दीजिए, इंटीग्रेशन are का लिमिट जीरो से वन है, जीरो से वन are पे power four D R, theta का लिमिट जीरो से पाई है, sine cube theta D theta, और इसका है जीरो से कितना two pi cos square phi, और कितना हो गया डी फाई। इस भाई साहब को हम लोग क्या किए तो अलग-अलग कर दिए, ठीक है। और आइए इसको सॉल्व किया जाए, बस अब लास्ट है, इसको सॉल्व कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, आर पे power five by five limit zero से वन, इसको लिख सकते हैं इंटीग्रेशन जीरो से two into pi by two sine cube theta D theta, और यहाँ से जो है आपका, यहाँ से भी आपका जो है कितना हो जाएगा टू बाहर, इंटीग्रेशन जीरो से पाई और cos square phi D phi, तो ये तो एक बट्टे पाँच, लोअर लिमिट तो काम ही नहीं करेगा, यहाँ से दो बाहर इंटीग्रेशन जीरो से pi by two sine cube theta D theta, दो बाहर, यहाँ को भी आप लिख सकते हैं integration zero to two into pi by two cos square phi D phi, तो कितना जी दो बटे पाँच, तीन है तो दो बटे तीन, रिडक्शन फॉर्मूला लगा दिए, दो बटे तीन से खत्म हुआ तो कहानी खत्म, two into two integration zero to pi by two कॉस स्क्वायर फाई और कितना डी फाई। दो दूनी चार, चार दूनी आठ दूनी सोलह, सोलह बट्टे पंद्रह, और इसको तोड़िएगा तो कितना है, टू है ना, तो one by two, one by two से खत्म होगा तो पाई बाय टू। तो अल्टीमेटली जो है रिजल्ट कितना हो गया बोलिएगा कि दो दूनी चार चार, यानी कि फोर पाई बाय फिफ्टीन। समझ गए? तो <clears throat> ये आई नहीं था, ये कितना था, आई वन था, समझ गए, आई वन था, ये आई वन बराबर हो गया। सिमिलरली आई टू बराबर हो जाएगा four pi by fifteen. Therefore I बराबर कितना था बोलिएगा तो ए बी सी कितना था इधर बोलिएगा तो ए बी सी, इसके बाद आपका था कितना जी,
A square I one.
इसके बाद था आपका ए स्क्वायर आई वन, नहीं A square I one plus C square I two. तो आई बराबर A B C A square I one four pi by fifteen plus C square four pi by fifteen. और फाइनली आई बराबर आपका क्या हो गया कि ए बी सी और कितना into C square plus A square और फोर पाई बाय फिफ्टीन, और यही इसका हो गया आंसर। समझ गए? चलिए इस चीज को आप नोट कीजिए।